सोमवार को इंडियन प्रीमियर लीग के पंद्रहवें मैच में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और लखनऊ सुपर जायंट्स का आमना सामना हुआ। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में खेले गए इस हाई वोल्टेज मुकाबले को KL rahul की अगुवाई वाली टीम ने एक विकेट से अपने नाम किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए RCB ने LSG के सामने 213 रनों का विशाल लक्ष्य रखा था। जवाब में लखनऊ की टीम मैच की आखिरी गेंद पर जीतने में कामयाब हुई। RCB की तरफ से इस मुकाबले में दिग्गज बल्लेबाज virat kohli और RCB के कप्तान faf du plessis ने अच्छी पारियां खेली, मगर इसके बावजूद न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेटर simon doull और दिग्गज कमेंटेटर Harsha Bhogle ने विराट और फाफ को ही RCB की हार का जिम्मेदार ठहराया है। दरअसल Harsha Bhogle ने विराट और faf du plessis की धीमी बल्लेबाजी पर निशाना साधा है। उन्होंने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट पर एक पोस्ट साझा करते हुए लिखा, स्ट्राइक रेट के बारे में हम जो कुछ भी बात कर रहे हैं इस गेम में उसकी पुष्टि हो गई है। कोहली ने एक सौ उनतालीस के स्ट्राइक रेट से पारी खेली, लेकिन उनके आखिरी 16 रन 15 गेंदों में आए। faf du plessis का भी स्ट्राइक रेट 172 का रहा, लेकिन उनकी भी अंतिम 30 गेंदों पर सिर्फ 33 रन आए। ये गेंद वापस नहीं आ सकती, RCB के लिए अंत में यही निर्णायक साबित हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले Harsha Bhogle ने बाबर आजम, जॉस बटलर और शिखर धवन जैसे खिलाड़ियों की टी ट्वेंटी क्रिकेट में धीमी बल्लेबाजी की जमकर आलोचना की है। वहीं RCB बनाम LSG मैच में कमेंट्री कर रहे न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेटर simon doull ने कहा, virat kohli ने जब पारी की शुरुआत की थी तब लग रहा था कि वे रनों के लिए जा रहे हैं। उन्होंने कई बड़े शॉट लगाए, लेकिन 42 से 50 रन तक पहुंचने के लिए उन्होंने 10 गेंदें ले ली। एक माइलस्टोन तक पहुंचने की चिंता इसमें साफ तौर पर दिख रही थी। मुझे नहीं लगता कि खेल में इन सब के लिए कोई जगह भी है। आपको बता दें कि कोहली ने लखनऊ के खिलाफ सिर्फ 25 गेंदों में ही 42 रन जड़ दिए थे, मगर उनका अर्धशतक 35 गेंदों में पूरा हुआ। ऐसे में Harsha Bhogle और simon doull ने विराट और faf du plessis को धीमी बल्लेबाजी की वजह से RCB की हार का जिम्मेदार ठहराया है। गौरतलब है कि virat kohli ने इस मैच में 44 गेंदों पर 4 चौकों और इतने ही छक्कों की मदद से 61 रन की अर्धशतकीय पारी खेली। वहीं faf du plessis ने 46 गेंदों पर उन्यासी रन बनाए। इस दौरान उन्होंने 5 चौके और 5 छक्के जड़े। वहीं LSG की तरफ से Marcus stoinis और Nicholas pooran की विस्फोटक पारी ने RCB की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। स्टोइनिस ने 30 गेंदों पर 65 रन जड़े और पूरन ने 19 गेंदों का सामना करते हुए 62 रन ठोक दिए, जिसकी वजह से केएल की टीम विजयी रही। दोस्तों, क्रिकेट से जुड़ी तमाम खबरें लगातार प्राप्त करने के लिए crictoday टीवी को अभी सब्सक्राइब करें। फिलहाल के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।